हलो फ्रेंड गुड मानिंग मैं प्रेम चनल मेरे यूट्योब चनल से च्छक पसार पर आप सबी कस्वागत है दोस्तों आज हम लोग क्लास 11 की निव चेप्टल लेकर के आएं जो बहुत ही इंप्वर्टेंट है जो आपको जूड़ वा घटाना वह भाग के विए आपको सम भुज किस प्रकार निर्मार किया जाता है और आयत किस प्रकार निर्मार किया जाता है या चत्र भुज किस प्रकार निर्मार किया जाता है यह आपको इस चेप्टर में देखने को मिलेगा और इसमें यह भी देखने को मिलेगा कि दिसाएं कुल कितनी होती है फिलाल दिसा पार रूप से क्योंकि इसमें दिशा की जरूरत पड़ेगी तो उसको हम लोग क्या करेंगे डिसकस करेंगे तो आज का जो चेप्टर है दोस्तों आज का है सदिस विसलेशन यदि अंसी आटी का तो देखा जाए तो उसको दोनों मिक्स करके एक चेप्टर बनाया गया है गत उसको हम लोग चेप्टर का नाम लिख देते हैं देखिए समझिए सदिस विसलेशन अब देखिए दोस्तों जो सदिस विसलेशन है इसके अंतरगत दो सदिस आती है अर्थात इसके अंतरगत दो रास्या आती है एक सदिस रासी होती है एक अधिस रासी होती है इसके अंतरगत दो सदिस रासिया होती है जैसे कि माल democrat कि मैं पहला है अधिस राष्य दूसरा है तो जैसा कि यहां पर यह जो है दोस्तों यह आपको ध्यान पूरवक पढ़ना और उसके बाद इसको भी ध्यान पूरवक क्या करना है आपको अध्यान करना है तो जैसा कि यहां हम लोग इसकी बारे में डिसकस करें यहन होता क्या है दोस्तों अधिसरासी तो इसमें नार्मल सी परिवसा होती है ऐसी भौतिक रासी। क्या ऐसी बहुतिक रासिक जिसको व्यक्त करने के लिए परिणाम कि आउसकता हो परंतु दिसा कि आउसकता ना हो तो उसे हम लोग क्या कहेंगे अधिसरासिक कहेंगे क्या अधिस राह से कहेंगे जैसे का मान लिएक यहां पर इखञा जाये तो यहां पर आप लोग लिख सकते हैं क्या कारे क्या कारे दर्ब्मान दूरी यह सभी है अनेक अनेक प्रकार के यह कुछ इखञांपल है जो आप को मदद करेगी, और यहीं पर आप लोग आयत लिखे सकते हैं, आयत या आयतन, एटी सी, तो यह क्या है, एक्जामपल, माल ले जी कि जैसे कि आप से यह कह दिया जाए, सदिसराज के अंतरगत कार, कार क्या होता, माल ले जी कि हमको कोई, किसी प्रकार के पांच 5-5 खोद ना है और खोदने के बाद हमको पैला मिल गया क्या 5 फिट खुद किया गड्धा और हमको एक चीज नहीं मिला हो हे क्या दिसा हम किसी दिसा की और खोद रहे हम लोग duration कि और क्या करें खोद गया कि परिषम के बारे में समझना चाहते हैं। आप लोग यी देंट सकते हैं जिसमें दो कि पर्यजल्ट निकलना कर परिणाम के क्या है निकल लेकिन है कोई दीसा नहीं है तो ही हहां बताने के और सकता पढ़ ले हमको तो यहां पर आप लोग ये भी लिख सकते हैं अथवा में एक और परिभासा है इसको आप लोग नोटिस करिएगा अब जैसे कि यहां इसको समझना हो तो इनकी एक परिभासा और है तो इनको आप लोग इस प्रकार बता सकते हैं जिन रासियों को व् व्यक्त करने के लिए संख्या तथा मात्रक किया उसकता पड़े तथा गणती नियमों के अनुसार उसे क्या किया जाए जोड़ा जाए तू क्या कहलाएगे मेरा अधिस रासी कहलाएगा जैसे मैं पुना एक बार बताने की कोशिस कर रहा हूं जिन रासियों को व्यक्त करने के लिए संख्या तथा मात्रक की आवसकता हो या आवसकता पड़ती हो तथा इसको गणती विदिस क्या किया जाए जोड़ा जाए उसे हम लोग क्या कहेंगे अधिस रासी कहते हैं जैसे कि यहां मैंने यह कहा दो चीजों का यहां सब दिलिया ह जा कार erlebt मैं कहा हूं एक क्या है संख्या कि दूसरा क्या है मांपाटरक जिन रासियों के व्यक्त करने के लिए संख्या मात्रक की क्या होती आउन सकता होती है तता उनको घरती विदिस य स्कीया जाए-pertरेगि penso उसे हम लोग क्या कहेंगे अधिस राज से कहेंगे जैसे एक्जामपल आप लोग ले सकते हैं मानली जी कि एक एक्जामपल ले लेते हैं रोहन की रसोई में क्या रोहन की रसोई में एक केजी आलू है क्या वन केजी आलू है तो उस वन केजी आलू में ये निरधारित होगा कि साथ आठ नव दस कोई भी एक निश्चिस संख्या में आलू होगी मानली जी नव आलू नव आलो को मिला करके एक केजी उतर रहा है उसको तॉलने पर एक केजी क्या कर रहा है निकल रहा है मेरा तो उसको एक केजी तॉलने तो उसमें क्या हुआ उसमें दो चीजे उभर के आई पहली चीजे ये उभर का आई जब हम उसको वजन किये तो एक मातरक मेरा निकल करके मा्तरक के साथ साथ हम यह भी मिला है कि उस एक केजी आलू में कितने आलू հहेंगीDie एक निरधारित रहेंगे कि e ağlarai 11 क्या होंगा हूंगी चाहि diu हम को संख्या भी मिल गई यानि कि आलू कुल कितनी है मानले जी कि आलू कुल कितनी है नाव है तो यह हमको संख्या भी मिल गया और मातरक भी मिल गया तो उसे हम लोग क्या कहने अधिस रासी कहने आई बात गई समझ दोस्तों यह बहुत ही इजम पर आव ले सकते हैं दूरी मानले जी का हमको चलना है दस किलो मिटर जाना है मानले जी कि रोहन के घर हमको दस किलो मिटर जाना है और रोहन का घर वृत्ताकार मार्ग में एक इस्तित है मानले जी कि इस वकार रोहन का घर यहां पर है और हमको यहां चलना है इस वकार य हेँ हैं चले रहें दस किलो मिटर दूर रहा है दस किलो मिटर के बाद हम को रोहन का घर मिल गा हुँआ हमको प söz्राम मिल गया लेकिन इस कोई निरधारित की तो क्या होगी अधिसराज के अंतरगत और आएगी थेली बात क्लिय उसके बारें भी हम लोग क्या कर लेते हैं डिसकस कर लेते हैं जैसा कि वहां देखिएगा यहां पर बोर्ड में देखिए तो यहां पर आपको यह दिहान देना है दिसा मैं यहां जब कमड़ीशन पढ़ा रहा था तो वहां पर हम लोग डिसक बारें व曲्तार आरशन टॉफिक हैं सकते हैं हम यह रहां बता दे रहें वहां था आएन यहां भी वता रहें दोनों जगहों से आफ क्या को दिसा कर सकते हैं यह परके बारें को यह द्यान देना है दोस्तोर जैसा कीमान लेजे की दिसा कुल दस होती हैं दिसा कुल कितनी होती दस होती उसमें से ये पूछ लिया जाए कि मूल दिसाएं कितनी होती हैं तथा उप दिसाएं कितनी होती हैं दोस्तों तो आपको ये निर्धारित करना है कि मूल दिसा दो होती हैं क्या मूल दिसा कितनी होती हैं दो हम लिखने जा रहे देखिए का मोल दिसा कुल कितनी होती है दोस्तों दो और उप दिसा उप दिसा कुल कितनी होती है शिक्स और वैसे जो दिसा होती जैसे कि हम लोग कह देते हैं ऐसी दिसा का नाम बताईए जो अद्रिस होती है तो यहां पर आप लोग लिख सकते हैं कुल अद्रिस दिसा कितन होती है दो यह अद्र से दिसा है लाल हम लोग इसके बारे में अभी डिस्कस करेंगे पहले हम लोग ड्राइगराम बनाएं तेहां पर आप लोग देख सकते हैं कि दिसा देखिए कि यह पूरा भाय कि यह क्या है कि इस में तो यह जो है दोस्तों जो कूरा है वह वा पुष्श्य में यह क्या है मेरी मूल डिसा अब हिरे इस यहां पर हम लोग लग सकते हैं मूल उल मूल डषम हैं यहां पर भी लिख सकते हैं मूल दिसा और यह आप लोग याद करिएगा ध्धान रख्येगा झो उप धिसा होती है वो सदेते зबोर मूल दिसा से ही निर्माड की जाती है क्या उपधिसा जो हैं जो 6 उपधिसाएं हैंb-ध्दिसा से ही बनाते हैं अब हम लोग इसके बारे समस्ते हैं देखिए आप लोग जानते हैं कि यह क्या है मेरा यह उत्तर है क्या यह उत्तर है यह क्या है दच्छुन है अब इसमेंसे हमको यह दो दिसा लिखना आवसक यह कहीं आप को यह भी मिल सकता है कि मूल दिसाएत क्युल्द कितनी होती आप फूर भी बता सकते हैं लेकिन सर उपरतम कितना बताएंगे तू बताएंगे फिर उसके बाद फूर बताएंगे जब आप संद में नहीं मिलेगा तब तो यहां पर आप लोग देखिएगा यहां चार दिसा हो गई एक दो तीन चार इसके मद्ध में भी दिसा होती है दोस्ते और इसके भी मद्ध है अर्थाद मिडल में होती है और इसके भी मिडल में होती है और इसके भी क्या होती है मिडल में होती है तो यहां पर जो दिसा है दोस्तों यहां पर यह बात होगी यह सर प्रताव हम लोग यहां से चलना प्रारम करेंगे अर्थात क्लाकवाइज ना कि एंटी क्लाकवाइज क्या करेंगे चलेंगे यहां क्लाकवाइज चलेंगे क्या क्लाकवाइज यहां चलने की कोशिस करिए ग कि अमद्धवाला दिसा प्राप्त होगा उसके बाद दिससा प्राप्त होगा ना तो यद2 माल लेजी कि इसको हम लिखिंगे कि प्रतरब्म किसको लिखेंगे अब दिसा को आप पूरव ने पूरव और क्या दच्छन अब देखी कहीं भी कोई भी टीचर इस प्रकार कहए दे कि दच्छन को पहले लिख दिया जै पूरव को गलत वह अपवाद सवरूप कहीं गलत हो जाता है लिकिन उसको भी सही माना जाता है क्यों सही माना जाता है किसलिए इसको भी मूल दिसा के रूप में जानते हैं क्योंकि चार मूल दिसाएं होती आप वास्तों रूप लेकिन वास्तों में कितनी मूल दिसाएं होती दो होती है दोस्ते जिसको आप लोग नोटिस करिए और ध्यान पूरक सम मुल डिसा क्या है मेरी यह है पहशिम तब हम लोग इसको पहशिम लिगं देते हैं इस परकार और फिर उसके बाद देश हो ंगे ओड़िक और जिसे परकार यहां समयने यहां पर चले इत जब यहां से यहां चलेंगे अिस मद्द में यह मिलेगा फिर जब यहां से यहां चलेंगे दोस्तो तो इसके मद्द में पहले यह मोल दिसा लिखे जाएगी पाशीम फिर उसके बाद क्या उत्तर लिखी जाएगी दोस्तो इसको आप लोग नोटिस करिएगा फिर इसे के बाद जब उत्तर से चलेंगे अब यह आप लोग नोट कर सकते हैं और देख भी सकते हैं कि कुल कितनी दिसाएं हैं दोस्तों यहाँ पर आठ दिसाएं उभर करके आई सामने आपके और यहाँ पर आप लोग यह देख सकते हैं कि यहाँ पर कुल कितनी दिसा हो गई आठ हो गई 1,2,3,4,5,6,7,8 इट आ ग वास्तों कितने उभर के आई आठ तो दो दिसाएं ऐसी होते हैं जो अद्रिस होती एक उपर दूसरी क्या होती नीचे तो एक इसके उपर दूसरे इसके नीचे जो कि इन दिसाओं का नाम नहीं होता इनको अद्रिस दिसा के रोप में क्या किया जाता जाना जाता है तो यह आ यहां पर देखा जाए सदिस राशी क्या सदिस राशी भी क्या है इंपोर्टन बहुत इंपोर्टन दोस्तों अब जैसे कि यहां पर सदिस राशी देखा जाए यह जो है इसकी परिभासा यह बनेगी दोस्तों यदि कोई भी भौतिक राशी जिसको व्यक्त करने के लिए परिणाम तथा दिशा परिणाम तथा दिशा दोनों की आउसकता पड़ती है तुसे हम लोग क्या कहते हैं सदिस राशी कहते हैं दोस्तों आई बात गई स्वाज में मैं पुना एक पर रिपेट कर देता हूं जिन भौतिक राशी को व्यक्त करने के लिए परणाम तथा दिशा कि आउसकता होती है तो उसे हम लोग क्या कहते हैं दोस्तों सदिस राशी कहते हैं जैसे कि हम लोग एक्जामपल ले सकते हैं भी जाएंगे मालनें जी को हम पालशी कोई टेबल है मेरे सांदे उसको हम लोग फोड़् से लगाकर को 2-否 तक ठेलेंगे बल लगा करके तो एक निर्दारित हैं भी हम चिण्षणत थेलना था यब आप पहुँच गही तो हमको यह मिल गया कि वो क्या है पहिणाम मेरा निकल गया कि दो फिट तक ही हमको क्या फोर्स लगाना था इसके बाद नहीं लगाना था और उसपर जब आप लोग फोर्स लगाB 2015 BAATT तर्याद अच्छन और मान लेजी कि इसमें चारों से नहीं हुआ तो आप लोग उप दिसाओं को भी रख सकते हैं जैसा कि मैंने अभी यहां बताया यह जैसा कि यहां पर बताया मैं भी तो यह सभी बहुत ही इंप्वाटेंट हैं जैसा कि यहां पर एक्जामपल लिखा जा विस्थापन त्यादी, ऐधि मान लेजे कि इसकी एक और परिभासा लिखी जाये तो दोस्तों यहां पर हम लोग उसको समझ लेते हैं कि यहां पर हम लोग उसको समझे लेते हैं लिख कर समझेंगे दोस्तों कि इनकी परिभासा कुछ अलग मैं अपने अकार्डिंग बता दिया हूं देखिएगा कि जिन रासियों को क्या जिन रासियों को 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 बताने के लिए क्या जिन रासियों को बताने के लिए पहिणाम कि तथा दिशा क्या पहिणाम तथा दिशा कि दोनों कि आउसकता पड़ती है क्या दोनों कि आउसकता पड़ती है दोनों की आओ सकता पड़ती है या होती है होती है उन्हें हम लोग क्या कहते है उन्हें हम सदिस रास तो ये रही बात जैसा कि इसको आप लोग ध्यान पूरो अग समझेगा पहले मैंने ये बताया कि जिन रास्यों को व्यक्त करने के लिए पढ़िणाम तथा दिसा दोनों की आउसाकता पड़े तो उसे हम लोग क्या कहते है सदिस रास ही कहते है उसी ब्कार यहां मैं मैं कुछ सब्दों को चिन्ज किया हूं परिभासा यानि कि सब्द वही है और यहां पर कुछ सब्द हैं जिस को मैं ने चिन्ज किया जिन रास्यों को बताने के लिए पढ़ियों तथ Duchा दोनों किया वो कितिता है इतनी पॉइंट चिंज होई है होती है और यह जिसको जिसको मैं बिंद कर रहाँ रिब में वो वो क्या है सब जो को परिवार्थित कर दिया गया है उन्हें हम सदी सरासी और कहते हैं एक्जामपल में सैंग्जामपल लहें रहेंगे इसमें रहेंगे इसको भी आप लोग ध्यान पूरवक्त देखिए गा लेकिन इससे पहले आप लोग कुछ बातों की याद करिए जैसा कि यहां पर इसको रफ कर दिया जाए दोस्तों अब जैसे कि यहां पर आप लोग दो चीजों को थोड़ा नोटिस करिए कि बहुत ही इंप्वाटन्ट है जैसा कि यहां पर यह जो है इसी को हम इसी में और कुछ बातों को कर सकते हैं क्या और भी बातों को कर सकते हैं जैसे कि इतनी बाते हैं इसी का आगे हम लोग यह कर सकते हैं इसके आगे देखिए इसके आगे आप लोग समझेने की कोशिस करिएगा यह देखिए प्रासेस जो है इसको मैं बताने कोशिस कर रहा हूं देखिए आप लोग समझेगा यह ज समझाने जा रहा हूं देखिएगा यह जो प्रेकर्म बंद कर दिया इसको नहीं लिखना है देखिए इसको और किस प्रकार निचोड को और अलग परिभासा किस प्रकार बनाई जाती देखिए यहां पर आप लोग यह लेख सकते हैं तथा क्या तथा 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 तिरे क्या त्रिभूज नियम के अनुसार जोड़ी जाती है इन्हें उन्हें सदिस रासियां या रासी कहते हैं तो यहां पर यह है दोस्तों जैसाँ मैंने उससे जैस्ट आप पोजेट परिवासा बताया जिन रासियों को बताने के लिए परणाम तथा दिसा दोनों की आउसकता होती है उन्हें हम लोग क्या कहते हैं दोस्तों सदिस रासी कहते हैं क्या सदिस रासी तो जैस्ट इसमें एक लाइन वा दो लाइन मैं यहां जोड़ने को सिस किया हूं देखिएगा मैं इतना सिर्फ प्रॉसेश जोड़ा हूँ यह जिन रासियों को बताने के लिए पैड़ाम तथा दिसा दोनों की आउसकता होती है और सकता होती है तथा त्रिभुज नियम के अनुसार इसे क्या किया जाएगा जोड़ा जाएगा अर्था जितने भी भूतिक रासिया होंगी उनको क्या किया जाएगा त्रिभुज के अनुसार क्या किया जाएगा जोड़ा जाएगा जब आभी आप लोग वेक्टर पढ़ेंगे वेक्टर बहुत ही इंप्वर्टेंट है दोस्तों इसी लिए सदिस्विसिलेशन पढ़ाया जाता है जिसके कारण हमेशा अपोजिट रखा जाता है यदि सीर पकड़ें तो दूसरा क्या होगा पुछ हमको पकड़ करके जोड़ना पड़ेगा जिसके कारण हमको त्रिभुज हुआ आयतन तथा अार क्या कुछी ही प्रकार का हम लोग क्तिरा बना सकते हैं इसे को बनाने कुछिस किया जो बन गई इसको आप लोग क्लियर करिए अब इसी का आगे दो पॉइंट ऐसी है जो आपको यह सचेत करेगी कि जो भी सदिस रास्ट के अंतर गताएगा उसको प्रोसेस क्या होगा उसको समझेगे आप लोग कि जैसा कि यहां पर आपको यह ध्यान रखना है जो विद्धुद्धारा होती है दोस्तों विद्धुद्धारा की दिसा नहीं होती है लेकिन यहां पर आप लोग यह कह सकते हैं जो सदिस रासी है माले जिस सदिस रास यह जो सदिस रासी है दोस्तों इसमें प्रोसेस यह रखना गया है जैसे माले जो वैधुर च्छेत्र ओके वजदू च्छेत्र और यहां चुम्ब की बलग चुम्ब की बलग की रेखाएं ओके और यहां पर धारा घनत्व भी लिख सकते हैं धारा गनत्व इत्यादी तो यहां पर आपको यह नोटिस करना जो यह वैदू च्छेत्र है यह वैदू च्छेत्र जिस परकार मैंने यहां वैदू धारा को यह बताए कि इसकी दिसा नहीं होती है दिसा इसलिए नहीं होती क्योंकि इसको जो विदुर्धारा लिखवाया गया जैसे कि आपके घरों में विजलियां जो लगाई गई है वो सामानतर सेड़ी अर्थाता पार सो करम या सेड़ी करम में लगाई जाती है जो एक दिसा यानि जो सेड़ी करम है उसको आप लोग द प्रकार यहान विद्धारा भी क्या है अधिस स्रास सथथ है नहीं तुक्त पर लोग फ़एगा तो यहां पर आप लोग यह सभी बातु को किया करिए नोट करते हुए चलिए जिस प्रकार मैंने यह आपको बताएं कि जो दिसाइंकि आहें जो कितनी होती हैं 10 प्रकार इसमेंसे 2 changing do more charge 6 up aja cidade होती हैं और दो दिसाइं एसी ओती हैं जो अद्रिस होती है यह एंप mattress ग्यर Anyone . जैसा कि Sap hai निर्मार की आजाता है इसको आप ज्ञेन पूरा पड़िये गया जैसा कि से देखा जाए यहाँ पर यहाँ पर जो अगली पॉइंट है वो सदिस राशी का निरूपन है क्या सदिस राशी का निरूपन है जो कि हम को इसको बाद पढ़ाना चाहिए हैं जैसे की सदिस राशियों का निरूपन तो सदिस रासियों का निरोंपन क्या होता है ऐसी बहुत तिक रासि या इस प्रकार हम लोग यह लिख सकते हैं जैसा कि यहां इसको रफ़ किया जाए तब इसको समझाते हैं जैसा कि यहां पर देखा जाए दोस्तों पहुत ही इंपॉर्टन कड़ी है जिसको हम लोग क्या कहते हैं सदिस रासियों का निरोंपन सदिस रासियों का निरोंपन ओके यह जो है इसको आप लोग ध्यान रखिएगा क्योंकि यह सभी बहुत ही इंपॉर्टन्ट है ऐसी सदिस रासियों क्या इसी सदिस राशियों जिनको बाण या तीर बान या तीर अर्थ वही है दोनों का अर्थ वही है लेकिन जो बान है बान का भी अर्थ तीर होता है और तीर का अर्थ भी क्या होता है बान ऐसी सदिस रासी जिनको बान वा तीर के द्वारा क्या किया जाए प्रदर्सित किया जाए उसे हम लोग क्या कहेंगे सदिस स्रासियों का निरोपन अब यहां वाणवातीर की बात आई है दोस्तों यहां दो बाते उभर करके आती है किरन वा रेखा में क्या अंतर है कि रण वा रेखा में तो जैसा कि हम लोग यहां देखते हैं समझते हैं यह बताई इसमें से कौन सी की रण है और कौन सी रेखा है दोस्तों तो आप लोग यह कह सकते हैं जो भी रेखा है उसको एक ही दिसा में क्या कर सकते हैं बढ़ा सकते हैं और कि यह यहां पर जिस कार मालिज किये जो एक तरफ क्या रहें ऋपड़ा आप बढ़ा सकते हैं अर्टों कि रहेज़ुक्त के परवर्तन की कर सकते हैं इस वह आप लोग के रहें एन्टर फाइनल में तो मैं पढ़ांगे विस्तार से तो यहां पर जब चिس कार मालेजिकी ऐ जब एक तरफ क्या रहें एरो लगा रहें क्या रहें तो क्या कहलाएगी यरिख तो क्या कहलाएगी दोस्तों वह हमारा किरन कहलाएगी जो दोनों और क्या होती है चलती है तो यहां पर आप लोग लेख सकते हैं उसे हम लोग क्या कहते हैं सदिस राशियों का निरूपण कहते हैं जैसे कि यहां पर यह है इस प्रकार यह क्या है सदिस राशियों के रूप में निरूपण किया जा रहा है और यह देखी ये क्या है मेरा सदिस राशियों को निरूपण किया जा रहा है ये बहुत फैक्ट है ये दोनों चित्रों को आप लोग बना लिजे किसलिए दोनों चित्रों की है कार्णिंग सभी कारेयों को क्या किया जाएगा संपन किया जाता है करएंगे लिए इसी की आगे जो प्रोसेस आने वाले हैं फिलाल हम लोग पहले सदिस का वर्गी करण देखेंगे इसके बादा उसके बारे विस्तारूत सम्झेंगे तो इसके आगे डिए बेरी मेरी सबस्क्राइब निरूपन सदिस राषियों का निरूपन तो यह सी कि आगे हम लोग सदिस राषियों के निरूपन पढ़ेंगे लेकिन उससे पहले यदि मेरी क्लास अच्छी लग रही हो दोस्तों प्लीस लाइक किजिए सेर किजिए कमेंड करिए और सबस्क्राइब वहा बेल आइकन दबा बी क्या होगा मदद मिलेगी मेरे क्लास से और वह भी प्रसंद होंगे कि जो भी मित्र मेरे हैं मेरा ध्यान कितना विशेश रोप से रखते हैं यह आपका दोस्त जो है वह यह सूचेगा कि जो मेरा मित्र है मुझसे किसी प्रकार कोई बात छिपा नहीं रहें खास्तों या जिस भी पाठिकरम से पढ़ाये जा रहे हैं या पढ़े जा रहे हैं वह हमको हमारे साथ क्या कर रहा है तो आप लोग प्लिस सेयर करिए का ओकि तो अब हम लोग इसी का आगे चलते हैं सदिस रास्यों कस वर्गी करां इसको रफ किया जा दोस्तों तो यहां पर हम लोग सदिस रासियों का वर्गी कराण पढ़ेंगे दोस्तों तो यहां पर देखिएगा जो है बहुत इंप्वाटेंट है सदिस रासि का वर्गी कराण सदिस रासि का वर्गी कराण तो इसी का आगे हम लोग देखें दोस्तों तो इसके निम्न प्रकार के वर्गी कराण कि यह जा सकते हैं तो यहां पर आप लोग लेख सकते हैं जैसा की सदिस रासियों को निम्न भागो मैं विभाजित किया जाता है लोग तो जैसा की यहां पर यह दोस्तूं गपास की वहां पर कुछ ऐसे सब्सक्यों है जो बहूत इंप्वाटेंट है जैसा कहां पर देखा जाया पहला पॉइंट है मुट सदिस्थ क्या मुट सदिस दूसरा नंबर है उसको हम लोग बोलते हैं सर्पी सदिस सर्पी सदिस और तीसरा जो है दोस्तो उसको हम लोग बोलते हैं क्या आबध सदिस ओके इसी के कार्डिंग चौथा पॉइंट क्या हो जाएक दोस्तों यह हमारा जो है चौथा पॉइंट इसको समान सदिस कहते हैं क्या समान वहीं पर पांचवा सदिस से जो यह सदिस हो दोस्तों यह बहुत ही इंपॉर्टेंट है इसको आप लोग ध्यान पूर्वक समझेगा जैसे कि यहां पर पांचवा देखा जाए यहां विप्रीत सदिस ओके सिक्स नंबर है यह कांक सदिस और सेवंत नंबर यह कुछ ऐसे सदिस हैं दोस्तों जो आपके तोड़ा पढ़ने का रवया क्या करेगा बदल देगा सुन सदिस अब देखिए इसमें से आपको कुछ ही पॉइंट पढ़ना है जैसे कि समान सदिस ओके विप्रीज सदिस ओके यह कांक सदिस ओके और सदिस यह सदिस आपको पढ़ना है सरप्रदम तो उसको हम हम लोग सर वर्पर तम इसी पर फोकस करते हैं जैसा कि यहां पर ध्यान पूर्वाग देखिए गा देखिये हम लोग यह Van 1987 करते हैं क्या समान सब्सक्राइब समान सदिस क्या होता है इसमें जैसा कि यादी हम लोग लिख हैं लिख करके समझ लेते हैं ज्यादा बिटर रहेगा सभी सामान तर सदिस क्या सभी सामान तर सदिस जिनकी लंबाई को हम लोग क्या कहते हैं परिणाम कहते हैं वा समान हो क्या हो समान हो तो उसे समान सदिस कहते हैं ओके जैसा कि यहां पर हम लोग यह कह सकते हैं देखिएगा यह जो प्रॉसेस है दोस्तों बहुत है कि देखिए यह एक समान लंबाई है मान लेते ही इस पर वेक्टर एक आर कर रहा हों कि यानि कि वेक्टरों का सा योग जब सादिस पूछेगा तो वेक्टर लग जाएगा डी है वेक्टर बी यह क्या हो जाएगा वेक्टर सी और यह वेक्टर डी अब जब समान यह लंबाई है तो जाहर से बात है यह आपस में चारों क्या होंगे बरावर ही होंगे वेक्टर ए बरावर वेक्टर बी बरावर वेक्टर सी बरावर वेक्टर डी यह क्या है चारों आपस में क्या है बरावर है न तो यह क्या होगी समान सदिस जैसे कि यदि इस पर नोटिस किया जाए इस पर देखा जाए तो यह बता ज़र एक सामांतर सदिस जिनकी लंबाई ये सामांतर क्या हैं सदिस हैं जिनकी लंबाई अर्थात का परणाम वदिसा समान हो तो उसे समान दे कि इनकी लंबाई इनकी लंबाई इनकी मान लेजिए कि इसकी लंबाई क्या है कुल टू ये है यानि को टू मीटर है और इसकी भी क्या हो तू मीटर ही हो जाएगी और उसी प्रकार यह भी क्या हो जाएगी दो मीटर भी हो जाएगी और इसी प्रकार दो मीटर यह समान लंबा ही होके और दिसा भी क्या है यह कही है तो यह क्या कहलाएगी समान सदिस कहलाएगी यह कहते हैं आई बात गई सब्सक्राइब दोस्तों तो इसी के बाद हम लोग अगला पॉइंट देखते हैं और यह जो विफ्रीज सदी से बहुत ही इंपॉर्टेंट है उस पर हम लोग फोकस कर लेते हों कि तो जैसा कि यहां पर आप लोग को देखना है विफ्रीज सदी तो इसको आप करें पहले तो यहां पर जैसा कि यदि देखा जाए दोस्तों पांचवा नंबर जो पांचवा नंबर है यह भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है यह जो है जैसे कि यहां पर हम लोग लिख सकते हैं ऐसे दो सामांतर सदिस्त लिख लेजिए जीन के जीन के परिमान बराबर हों क्या जिनके परिमान बराबर हों परन्तु दिसा विपरीद हो तो कुछ से विपरीद सदिस्ट उसे विपरीद सदिस्ट दिस्ट नियुक्रिए यह जैसा कि यहां पर यह प्रोस्टेंस हो जाएग इसको आप लोग तोड़ीज्ट फोकस करिएगा वेक्टर ए क्या वेक्टर ए वा वेक्टर डी क्या वेक्टर ए वा वेक्टर डी कामा वेक्टर भी वा हम लोग कह सकते हैं डी वेक्टर की ही साथ में लगे रहेंगी इसको आप लोग थोड़ा ध्यान रखिएगा ता था था विक्टर C वा विक्टर D सभी को जिसके भी साथ कंपेर किया जा रहा है वो क्या किया जाएगा उमलब हमेशा जैसे कि A कंपेर किसके साथ किया जा रहा है D का और B कंपेर किसके साथ किया जा रहा है D का तो यह प्रासिस यह के यह डोनों आपस्म क्या होंगा विपरीदविपरेश सब्ष DIRE होंगे क्या कि विपरीद कि है कि विपरीदविपरेश कंगुआ है तो आप लोग थोड़ा ध्यान पुरूत देख़ की गा अब जैसे कि यहां पर जब डिप्रिस सदिस हो जाएंग दोस्तों तो यहां पर प्रोसेस यह क्लियर हो जाएगा वेक्टर A बराबर माइनस D वेक्टर क्या माइनस D वेक्टर और यही पर जब वेक्टर B बराबर हो जाएगा तो माइनस D वेक्टर यह भी सभी में D वेक्टर क्या होगा माइनस में लिखा जाएगा और C वेक्टर बराबर क्या हो जाएगा माइनस D वेक्टर ये चार तीन पॉइंट इसको आप लोग नोटिस करना लिखना है किसलिए इसी के कार्डिंग ही सभी कारें किये जाते हैं जैसा कि यहां पर इसकी परिभासा एक बार थोड़ा समझ लेते हैं तो इसकी परिभासा में ये बताया जारा है दोस्तों ऐसे दोस्त सामान तर सदिस्त जिने के परिड़ाम बराबर हो परंतु दिसा विपरीत दिसा विपरीत हो तो उसे विपरीत सदिस्त क्या कहते हैं किसलिए इनी को हम लोग समझते हैं ऐसे दो सामान तर सदिस्त जिनके परिड़ाम बराबर हो माल लेजिये कि हम कहते हैं ये क्या है दो तीर है या बाण है किसलिए बाण और तीर मैं इससे पहले समझा चुका हूँ यह दोनों आपस में क्या है सामानतर हैं लेकिन इनको हम लोग क्या कर देते हैं इतना इस प्रकार तो यह हम देख लेते हैं यह वेक्टर क्या है यह है और यह वेक्टर क्या है भी है और इसी के जैस्ट अपोजिट दो ही सामानतर सदिस में डिसकस किया गया है तो दो ही रेख कि चार मीटर क्या है यह रेखा और से बिंद। سے बिंदू से दिविंदू तक जाना है चार मेटर यह प्रइंग कर रहिए समान तैंग कर रही है चार मीटर ये भी तैंग कर रही है और चार मीटर ये भी तैंग कर रही है पहिणाम तो हमको मिल गया कि चार मीटर के बाद हमको ये से यानि कि बिंदू वन से टू पर पहुंच जाएंगे और उसे पकार बिंदू टू से वन पर पहुंच जाएंगे च का दो एक दूसरे क्या होगा कि विप्रितंड दिसारें हो जाएंगे तो एक क्या कर माइनस में कि ब्रक में अच्ची निरच्षी निरच्षी या बहुत उपर दिसकस तो क्लियर होई हो तो तो इसी काग्या हम लोग और भी विंदू पढ़ लेते हैं जो इंपॉर्टेंट है दोस्तों के इसको रफ किया जाए दोस्तों तो जैसा कि यहां पर हम लोग देखें यह सिक्स नंबर पॉइंट होके कि एक आंग की कि सदेश होके हैं तो यहां पर यह प्रोसेस हो रहा है दोस्तों कि एक आंग सदेश वह सदेश जिनका परणाम वन हो परणाम क्या हो वन हो उसे हम उसे हम लोग क्या कहते हैं यहां पर यह बताया जा रहा है दोस्तों वह सदेश क्या वह सदेश जिनका परणाम क्या हो वन हो उसे हम लोग क्या कहते हैं एक आंग के सदेश कहते हैं दोस्तों क्या एक आंग के सदेश आई बात गई समय में अब इसी के एकार्डिंग हम लोग सातवा पॉइंट पढ़ लेते हैं सातवा पॉइंट भी इंपॉर्टेंट हैं अब यहां पर सातवा पॉइंट क्या होगा वहां सादिस जिनका जिनका प्रणाम सुने हो जिनका प्रणाम क्या हो सुने हो तो वहां उसे हम लोग सुने सादिस करते हैं वहां सुने जिनका प्रणाम क्या हो सुने हो वहां सदिस जिनका प्रणाम क्या हो सुन हो तो उसे हम लोग सुने सदिस कहते हैं या कही जाएगी तो इसी में अत्वा लगा करके एक परिवासा और उपढ़ सकते हैं दोस्तों जैसा कि यहां पर ध्यान देजिएगा अत्वा लगा करके यहां पर उपर देख सकते हैं देखिए यह उपर है इसका जो पाट है उपर बंदा है देखिएगा तो यहां पर आप लोग यह कह सकते हैं सुन्ने क्या सुन्ने सदिस सुन्ने सदिस का ना तो ना तो परिणाम ना तो परिणाम और और ना है कोई दिसा होती है तो यहां पर यह नोटिस करना आपको जो सुन्न सदिस है सुन्न सदिस का ना तो परिणाम और ना ही कोई दिसा होगी ना परिणाम होगी ना दिसा होगी इसको आप लोग नोटिस करिए किसलिए इसमें से चार पार्ट को मैंने क्या किया विस्तार रूप से आपको बताया और तीन पार्ट क्या क्या छोड़ दिया अब तीन पार्ट जो हैं मुक्त सदिस और सर्पी सदिस या आबद सदिस यह इंपॉर्टेंट नहीं है इनमें बहुत ही प्रासेस अलग होता है जो आपको मलब यह पूछा नहीं जाता है इसमें किसी प्रकार कोई भी समय से आपको नहीं आएगी तो इसी कागे हम लोग एक पॉइंट और समझ लेते हैं जो योग देख लेते हैं का सदिसों का योग इंपॉर्टेंट है फिर उसके बाद क्या किया जाए प्रोसेस क्लियर किया जाए सदिसों का घटाना भी पढ़ लेंगे फिर उसके बाद गुड़ा भाग सब देखेंगे ओके इसको रब किया जाए तो यहां पर हो जाएक दोस्तों सदिसों का योग है सदिसों का योग इसको हम लोग पहले लिखते हैं फिर समस्ते हैं किसी भी सदिस रासी में परिणाम वा हुआ दिसा दोनों का समावेश हो तो इन हैं जोड़ने के लिए जैमिती नियम या विधी यह यह का का उप्योग होता है इस जब इसको सदिसों का योग करेंग दोस्तों इसमें यह जैमिती विधी का क्या करना पड़ेगा अवको उप्योग करना पड़ेगे इसको थोड़ा ध्यान करिएगा यह पॉइंट कुछ नोटिस करने वाली बात है जैसे कि किसी भी सदिस किसी भी सदिस रासी में पहणा मुवादिसा दोनों का समावेश हो तो इन्हें जोडने के लिए जैमती विधी का उप्योग हो इन्हें जोडने के लिए जैमती विधी का उप्योग होता है ओके अब इसी के आगे हम लोग देखते हैं अब जैसा कि यहां पर जैसे मान लें जी कि इस प्रकार क्लियर करिएगा थोड़ा यहां पर एक इस प्रकार रेखा ले लिजिए यह वेक्टर ए है ओके जब इसी रेखा को आगे क्या किया जब बढ़ाया जाए ओके बढ़ा दिया मैंने जब इसी पर आगे बढ़ाया जा तो इसी से एक उर्दवा घर्रेखा कार करा दीजिए और इसके क्या बन जाएगा ठीटा कूल बन जाएगा ओके यह प्रोसेस यह क्लियर कर रहा है ठीटा कूल बनेगा लेकिन यह वेक्टर क्या हो जाएगा वी हो जाएगा यह वी हो यह वेक्टर क्या हो गयां भी मान लेते हैं 6 यह 2 वेक्टर एक यह भुजा ले लिए एक यह भुजा ले लिए और इस पर से 1 और से 3 essent भीर दला क्यों एक दो स्थार्वलों किया जाएका तो इसका यूग यह भुजा एक दोस्तों बढ़ी भुजा बरावार हो गिलाइट इसकोइर हो एंगर अभर लंब लावर फ्लस आधार होता है लेकिन अगर उसी को यह तो होता नहीं जैसे यह कहा कि कान बरावर ब्लक प्लस आधार यह नहीं प्रॉसस क्या है और इसको हम लोग क्या कर दें क्या क्या कर देंगे तो यह जाएगा विक्टर नहीं होगा क्या कि इतनी बात क्लिय है अब इसी केबाद process क्या होगा जैसे कि यह इस ही कार्डिंग जब हम लोग यह process कर दें क्या process यह कर दें और इसमें समा करें इस व्रकौद देखिए जब इसको व्रख लेले हैं कि इस प्रकार ले लिए और यह क्या मान लिए यह हो गया किसले सभी ए आधार है तो इसको आधार मान लिए और इसको क्या मान लिए मान लेते हैं ये बी ये लंब क्या है बी है ना वेक्टर वी है तो इसको बी रख देंगे ओके और जब इसी पर हम लोग इस पर से वेक्टर आर की एक रेखा खिर देंगे ये हो जाएगी क्या ये मेरा क्या हो जाएगा ये क्या हो जाएगे इस तरव इसका मुख रहेगा तो ये क्या हो जाएगा ये आर हो जाएगा लेकिन यहां पर मैंने यही प्रॉसेस किया हूँ लेकिन बस इसमें उल्टा कर दिया हूँ तो ये क्या हो जाएगा वेक्टर आर डैस हो जाएगा वेक्टर आर डैस ये इसका सम तुल्य निकाला जाए तो इस में प्रॉसस क्या हो जाएगा दोस्तों दखिए जब इसका उल्टा सर किया जाया गया तो बी को पहले रखा जाएगा अर्दा था था तो पहले आर को रखा जाएगा विक्टर 으면 बराबर यहां पर बी खालिए इसका फूच्छ को पहले रखा जाता आधर यहां पर क्लियर करना आपको अब रही बात यह अभर ही तो होता है यह जो का योग हो गया सदी सो को योग मैंने आप को क्या समझ़ाया एक चित्र ए हो गया हो गया हो गया हahu इस इसको आप ध्यान पूर्वक देखिए क्योंकि यह बहुत ही इंप्वर्टेंट रहे हम लोग पढ़िन का आज तो की हो पाएगा जो यह पॉाइंट है सिंट यह पहला हो गया इसके बाद यह क्या हो यह हो जाएंग फ। का सदी सो का कर घठाना का सदी सो का घठाना इतनी अधाने अध्य पार सक फिस्क पहले एक और पैंट बची है दोस्तों यह बहुत हैं अब इसके बाद हम लोग देखेंगे सदी सो यह अलग पॉइंट है ओके सदी सो का योग है अब कहेंगे सदी स यहां भी योग है और यहां भी लेकिन यहां सदी सो का योग त्रिभुज के अनुसार अब कहेंगे सदी यहां त्रिभुज के अनुसार क्या प्रोसेस हुआ यहां प्रोसेस यह हुआ दोस्तो इसके त्रिभुज के काडिंग हम लोग एक फार्मूला सद्ध करेंगे क्या रोड में एसकौर प्लस बी स्कौर प्लस टू एबी कोस्ट टा ओके यह हम लोग सद्ध करेंगे यह प्रोसेस आपको क्लियर करना यह मैं सद्ध कराऊंगा और इसके बराबर इसके बाद भी सिद्ध होता है और यह कंडिशन होगी सब्सक्राइब करना है तो यह मैं जो बेसिक क्लियर था मैंने इसको क्या किया क्लियर करवा दिया कहीं भी किसी प्रकार कोई भी दिक्कत होगी आप लोग कमेंट करिए गा उस कमेंट का जवाब आपको मिलेगा जैसा कि मैंने पिछले भी क्लास में बताया है कि हबते में सि तो यह रही बात कुछ सदिसों पर आने वाले क्लासों में हम लोग कुछ और अलग पढ़ेंगे जो आपको बेसिक कॉंसेट क्लियर करवाएगा जैसा कि एक बात ध्यान रखिएगा सभी लोगों को यह नोटिस यानिके ध्यान देना है ध्यानी देने वाली बात ही है कि सभी यानिके जो मैं पढ़ाया जारहूँ उसको आप लोग क्या करिये नोट स बनाती हुए चलिए कि इसलिक अभी भी कहीं भी आप लोग बोल जाए तो उसको पेंश पलट करके उसका आप लोग एक बार करिए सरसरी निगाहों में क्या करिये देख लीग जिससे कि आपका क्या हो जाए क्लियर होता चला जाए मालने जिक नोट से नहीं बनाए हैं तो समस्या हो जाएगी कि अब हम कहां से देखें यदि बनाए होते हैं तो क्या होता तो पहले ही बना लिया जाए कि ऐसी कोई समस्या ना आए कि आगे चल करके हमको क्या करें करना पड़े पस्ताना पड़ यह प्लिस लाइक के जे सेर के जे सब्सक्राइब करना ना भूलें सरफ़तम बेल आइकन बहुत ही इंपॉर्टन्ट है तो दोस्तों आज क्लास हम लोग यहीं पर समाप्त करते हैं थैंक्यों थैंक्यों बेरिमास धन्नावत दोस्तों